मेरी ये टॉप की तो कटिंग हो गई है, स्टिचिंग अभी बाकी है। आप रेडी Kurti के ऊपर भी इसको कर सकते हैं। बट सबसे पहले आप इसके नीचे कोई भी कार्डबोर्ड या फिर आप कोई भी थिक टाइप की पेपर रख सकते हैं, न्यूज़पेपर मत रखिए। और इस तरीके की आप फ्रेम का भी ज़रूर यूज़ कर सकते हैं अगर आप बहुत ज़्यादा पतले टाइप का कपड़ा यूज़ करते हैं तो। तो सबसे पहले हमें मार्क कर लेना है इस तरीके से, एकदम लंबा लंबा। आप स्केल का यूज़ करें, मेरे पास स्केल हमेशा नहीं रहता है <laughs> हमेशा खो जाता है। तो एकदम लाइट करके मार्क करें, नहीं तो बाद में ये निशान के ऊपर अगर आप पेंट नहीं करेंगे ना तो क्या होगा, ये निशान बहुत बुरी तरीके से रह जाती है। तो मैंने साइड पे भी थोड़ी सी इस तरीके से आपको स्पेस दे के मार्क कर लेना है। और मैं यहाँ ये कपड़ा मेरी प्योर कॉटन तो नहीं है, ये थोड़ी सी सिल्क टाइप मिक्स की है कॉटन के साथ। तो सबसे पहले इस तरीके से आप फ्लैट ब्रश का यूज़ करें, इसके लिए बहुत आसान होगा। राउंड ब्रश से भी होगा, ये लाइन तो आप कर सकते हैं, बट इसके बाद जो हम करेंगे ना, जो इक्कत की जो करेंगे Painting, तो वो नहीं होगा। तो आप ज़रूर फ्लैट ब्रश का यूज़ करें। मैं यहाँ छः नंबर की फ्लैट ब्रश यूज़ कर रही हूँ। अगर आप इससे थोड़ी सी ब्रॉड चाहते हैं तो आप आठ नंबर या दस नंबर का फ्लैट ब्रश भी यूज़ करें, बट ये मेरे ख्याल से ये एकदम परफेक्ट है, ये बहुत सुंदर लगेगा। तो यहाँ मैं थोड़ी सी ऊपर से देख सकते हैं, मैंने नहीं किया है क्योंकि थोड़ी सी स्पेस छोड़ के मैंने किया है स्टिचिंग के लिए। तो ये तो हमारी सारी ये हो गई है। अब चलते हैं, बहुत ज़्यादा आसान है, आपको इस तरीके से ही करना है। तो इसके लिए मैं यहाँ चार नंबर की फ्लैट ब्रश यूज़ कर रही हूँ। इस तरीके से करना है, ऊपर की ओर और नीचे की ओर। तो देख सकते हैं एक हल्की सी एक शेड जो है ना वो इस तरीके से होगी। आप अपने पसंद के कोई भी कलर यूज़ करें। इसके ऊपर ब्लैक की कॉम्बिनेशन मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है। आप हमेशा लाइट कलर के ऊपर कोई भी डार्क कलर से पेंट करें और डार्क कलर के ऊपर कोई लाइट कलर से पेंट करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। आप चाहे तो पहले पेंसिल से ये जो मैं कर रही हूँ मार्क भी कर सकते हैं, हल्का सा एक आउटलाइन मैंने यहाँ नहीं किया है, वो करने से बहुत आसान होता है, बट थोड़ी सी टाइम की भी ज़रूरत है इसलिए मैंने नहीं की है। और न्यूज़पेपर बिल्कुल ना रखें इसके नीचे, आप आर्ट पेपर का भी आर्ट पेपर रख सकते हैं इसके नीचे, या फिर ऑनलाइन जो हम शॉपिंग करते हैं ना उसके जो बॉक्स आते हैं तो वो कट करके भी आप रख सकते हैं। तो यहाँ इस तरीके की होगा। सेम फ्लैट ब्रश में यूज़ कर रही हूँ। अब इसको देखिए ऊपर से होगा इस तरीके से, पहले आप तो ये कलर पूरा फील कर सकते हैं, उसके बाद साइड में इस तरीके से कर सकते हैं। हल्का करके स्प्रेड कीजिए इस तरीके से। बहुत आसान है, आपको लगेगा कि नहीं थोड़ा सा तो टफ है, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप अगर एकदम पहली बार आप आगे आप इसको ट्राई करते हैं ना, तो आप ज़रूर पहले कोई ड्राइंग शीट के ऊपर ट्राई करें, उसके बाद ही ड्रेस के ऊपर ट्राई करें। तो ये जो है ना, तो सेम अब यहाँ पर भी होगा। तो आपने देखा डिज़ाइन तो सेम ही है, बट थोड़ी सी टाइम लगेगा क्योंकि इसमें छोटी-छोटी इस तरीके की काम है ना शेड के लिए, इसलिए। बट इसको ज़रूर ट्राई करना, बहुत खूबसूरत लगेगी आपके ऊपर भी और एकदम लगेगा कि ये एकदम आ, कोई भी शॉप से लिया हुआ कोई भी टॉप है। बहुत बहुत उससे भी ज़्यादा खूबसूरत, ऑनेस्टली बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। और आप किस टाइप की डिज़ाइन देखना पसंद करते हैं वो भी कमेंट करके ज़रूर बताइए। और इक्कत के ऊपर मैंने पहले ऑलरेडी दो तीन वीडियोस तो चैनल पे अपलोड किया है, आप चाहे तो उसको भी देख सकते हैं, आपको मिल जाएगी। इसको आप कोई भी Kurti के ऊपर, टॉप के ऊपर मैं यहाँ दिखा रही हूँ, बट आप Kurti के ऊपर भी ट्राई कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये सेम अब नीचे भी होगा। कितना आसान है ना। और ये कलर जो मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ ये है AcrylicColor, फेविक्रिल की कलर मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी ब्रांड के कलर यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए, इस साइड पे ये नहीं होगा, ये होगा। अब मैं एक दिखा देती हूँ तो आपको पता चल जाएगा। और इसके ऊपर आप AcrylicColor या Fabric Color कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं। दो, दोनों भी कलर बहुत अच्छा है ड्रेस के ऊपर। बट Fabric Color क्या होती है, थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी होती है। इसमें कड़क टाइप की जो होती है ना वो नहीं होती है। और ब्रश में बहुत ज़्यादा कलर लेके बिल्कुल ना पेंट करें, नहीं तो वो कड़क टाइप की हो जाती है। बस थोड़ी सी कलर लेके अब इसको पेंट करें। बहुत बहुत ज़्यादा कलर लेंगे तो एकदम कड़क टाइप की हो जाती है। आप में से काफ़ी सारे फ्रेंड्स ने मुझे कमेंट करके बोलते हैं कि पेंट के बाद ये कड़क टाइप का हो जाती है, तो वही प्रॉब्लम है। और पेंट के बाद 24 आवर्स के लिए इस तरीके से रख दें। उसके बाद आप बैक साइड पे एक बार प्रेस कर लेना और हमेशा इसको हाथ से ही वॉश करें, मशीन के अंदर बिल्कुल ना डालें। कोई भी माइल्ड डिटर्जेंट या इजी के साथ भी आप वॉश कर सकते हैं। तो ये देखिए आफ्टर कंप्लीट, मैं एक बार पहन के ज़रूर दिखाऊंगी आपको। Thank you so much for watching this video. Have a very good day. Take care. Bye.